जाइए, ये तो झांकी है, अभी पूरा जीवन बाकी है, ये तो छोटा एग्जाम है, जीवन की दौड़ में आपको पिछड़ना नहीं है। हाँ, एक चीज टेंशन लेना ही, टेंशन फ्री होकर एग्जाम देने जाए, क्योंकि सरकार को ही मालूम है कि कोरोना के चलते पढ़ाई डिस्टर्ब हुआ, शायद कॉलेज में किसी, किसी कॉलेज में पढ़ाई नहीं हुआ। एग्जाम लेना तो लोग का अपना, अ, कहावत है ना कि घोषणा पत्र में लिखेंगे कि हमने फरवरी में एग्जाम ले लिया, लेकिन ये कभी नहीं लिखेंगे कि हमने कुछ नहीं पढ़ाया, ये कभी नहीं लिखेंगे प्राइवेट। और बच्चे निकल भी चुके हैं एग्जाम के लिए।
जय हिंद, जय बिहार। जुड़ जाइए। आज का क्लास आप लोग समझ गए होंगे आज का क्लास क्या होने वाला है। और जो नए वाले सेकेंड ईयर हैं आज के लिए माफ करेंगे, जो नए वाले सेकेंड ईयर हैं आज के लिए माफ करेंगे, क्योंकि आज थोड़ा सा वो लोग क्वेश्चन बनवा देते हैं, अभी बनवा देंगे तो याद रहेगा। और जो एग्जाम देने वाले हैं उठ जाइए, सुबह हो चली है, रिमझिम रिमझिम वर्षा हो रही है और एक प्रकार का मंद मंद हवा भी अपनी प्रवाह पे है और बिजली भी चमक रही है। तो आप समझ सकते हैं प्रकृति मेहरबान है। मैं कल बता दिया था बाबू, ऋषिकेश बाबू बता दिए थे। चलिए सबको नमन, प्यार भरा आशीर्वाद, शुभकामना, बड़ों को दिल से प्यार, और सबको ही थोड़ा सा एक बार देख लेंगे हम, बहुत बहुत झटपट में इसको निकालेंगे। पूरा पोएम और प्रोज का है, वन शॉट में पोएम प्रोज। तो आज प्लीज जो नए वाले हैं प्लीज थोड़ा सा रिलैक्स करेंगे, लेकिन रिलैक्स नहीं करेंगे। आप भी पढ़े हैं छह सात को पोएम, आप भी बना सकते हैं, आप भी बना सकते हैं, जस्ट लाइक रिवीजन। इसलिए बाबू सबको जुड़ जाएं, और जो बच्चे जुड़े नहीं है प्लीज झटपट शेयर कर दीजिए, क्योंकि जुड़ना जरूरी है। चलिए, तो सबसे पहला चीज बाबू जहां भी हैं टेंशन ना लेंगे और आराम से पढ़ें। चलिए, तो अब सबसे पहला चीज जो शुरू कर रहे हैं सोल्जर से। देखिए सोल्जर में कुछ कंफ्यूज क्वेश्चन था और मैं उसको बताऊंगा, इसलिए मैं, क्योंकि इसमें बहुत सारा नेट पर प्रॉब्लम किया है, आप देखिएगा नेट पर देखिएगा बहुत सारा क्वेश्चन गलती दिया हुआ है। तो बाबू हम जो बता रहे हैं सुनिएगा आप लोग, स्पीड हम तेज करेंगे।
Armaan world official, Priyesh Sharma, Sahil Prince Raj Maurya. चलिए फास्ट करेंगे। चलिए, the soldier is a poem. देखिए सोल्जर कैसी कविता है? वार पोएम है। सोल्जर कैसी कविता, सब कोई सुनिए, नया वाला पुराना वाला सब कोई। सोल्जर कैसी कविता है? वार पोएम है। रूपर्ट ब्रुक को किसके रूप में याद किया जाता है? वार कवि के रूप में, वार कवि के रूप में। The word English is use, देखिए यहाँ पर कंफ्यूजन था, यह जो है क्योंकि नेट पर बहुत सारा गलती गलती दिया हुआ है। इंग्लिश वर्ड मैंने कल बताया था रात को, इंग्लिश वर्ड जो है ना दो बार यूज किया गया है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। और इंग्लैंड शब्द का यूज चार बार, छह बार, छह बार किया गया है। इंग्लैंड से छह बार और इंग्लिश दो बार। तो रूपर्ट ब्रुक कब मरे? सत्ताईस साल में मर गए थे, सत्ताईस साल में मर गए थे। और साइरस जगह पे मरे थे, ग्रीस में मरे थे। रूपर्ट ब्रुक कब मरे? पंद्रह में मरे, पंद्रह में मरे। और वो सोचते हैं कि उनको याद किया जाए किसके रूप में? सोल्जर के रूप में, सैनिक के रूप में। सोल्जर कैसी कविता है? चौदह लाइन की कविता है, सोनेट बोलते हैं इसको। और सोनेट का मतलब चौदह लाइन होता है। सोल्जर इसमें किसके कष्ट के बारे में बताते हैं? किसके कष्ट के बारे में? वार, युद्ध के कष्ट के बारे में बताते हैं। मिजरी मतलब कष्ट होता है। डस्ट किसका प्रतीक है? सैनिक का प्रतीक है। स्पीकर भयभीत किससे नहीं है? मृत्यु से भयभीत नहीं है। स्पीकर मरने से नहीं डरता है। पोएम इज सोनेट, कौन कविता सोनेट है? सोल्जर कविता सोनेट है। सोनेट मतलब चौदह लाइन। पोएम इज ए, ये कैसी कविता है? सोल्जर है। और कवि क्या थे? एक सैनिक थे। कवि क्या थे? एक सैनिक थे। Soldier is a dash poem, एक वार पोएम है, वार पोएम है। रूपर्ट ब्रुक उनको किसके रूप में याद किया जाता है? वार कवि के रूप में। और उनकी मृत्यु कब हुई? पंद्रह में हुई। और कौन चीज से मरे? सेप्सिस से मरे। कॉन्सील्ड का मतलब छुपाना होता है। और सोल्जर किसके, कौन देश के बारे में बतलाते हैं? इंग्लैंड के बारे में। सोल्जर कैसी कविता है? देशभक्ति। थोड़ा तेज में पढ़ना पड़ेगा, बहुत पढ़ना है। और सोल्जर सोनेट भी है। कितना बार इंग्लैंड वर्ड का यूज किया गया? सिक्स बार। और इसमें किसके बारे में बताया गया है? इंग्लैंड के बारे में। रूपर्ट ब्रुक कब जन्म लिए? सतासी में जन्म लिए थे, सतासी में जन्म लिए, मरे पंद्रह में। और pulse in the eternal mind का मतलब क्या है? रूपर्ट ब्रुक के बारे में बताया गया है। Brooke inspired patriotism in the phase of the first world war. प्रथम वर्ल्ड वार के कौन फेज में? अर्ली फेज में। पहला, प्रथम विश्व युद्ध के पहले ही शुरुआत में ही वह प्रेरणा देते हैं देशभक्ति की, तो अर्ली होगा यहाँ। और वह किसके बारे में प्रशंसा करते हैं? इंग्लैंड के बारे में। वह कहां से जुड़े हुए थे? इंग्लैंड से। इन हार्ट एट पीस, दिल की बात हो जाएगी ना तो सोल्जर कविता का है, क्या देखिएगा। England has given him, England में प्यार को प्रदर्शित करने के लिए क्या करते हैं? फ्लावर देते हैं।
The richer dust refers to the poet's body. Rupert Brooke body is made from the dust of कौन सी इंग्लैंड से है। Rupert Brooke is a war poem. देखिए थोड़ा सा जो बच्चे सोए होंगे प्लीज आप थोड़ा उनको शेयर कर दे, जो बच्चे सो गए होंगे रात को लेट से तक पढ़े होंगे प्लीज शेयर कर दीजिए उनको कि एक बार देख लेंगे इसको, एक बार देख लेंगे। चलिए झटपट। स्वीटेस्ट लव, जॉन डोन, बहत्तर में जन्म, मेटाफिजिकल कवि, लिरिक्स पोएम है, प्रेमिका के बारे में बताते हैं, तुलना करते हैं, सूरज से करते हैं, सूरज से वह तेज है और मनुष्य की शक्ति कमजोर पड़ जाती है, मृत्यु निश्चित है, आना और जाना है, यही चीज है इसमें। एक कविता कौन, कौन है? स्वीटेस्ट लव है। और स्वीटेस्ट लव को कौन, कैसी कविता है? लिरिक्स है, धुन है, प्यार का धुन है। और स्वीटेस्ट लव में प्यार के बारे में बताया गया, लव के बारे में। Sweetest love do not go is a love poem. John Donne had seen the sun setting night. कल दिन में वह सूरज चला गया, शाम को होते होते सूरज चली गई थी। John Donne is going to, कहाँ जा रहे थे? जर्मनी जा रहे थे, जर्मनी जा रहे थे, कॉन्टिनेंटल ट्रिप पर जा रहे थे। Sweetest love I do not go has been address to, किसके बारे में बताया गया है? डॉन की वाइफ के बारे में बताया गया है। The poet in sweetest love I do not go is dash sad, दुखी है, दुखी है पत्नी से, लेकिन थका नहीं हुआ है, मैंने कल बताया था। Donne is well known for his, इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये सबसे भरे थे, सॉन्ग्स एंड सोनेट भी लिखते थे, सेरमॉन्स भी थे, यहाँ ऑल ऑफ देम, आई कभी अगर ये लाइन पूछता है ना, ये सब चीज थे वह, इसलिए ऑल ऑफ देम लगाइएगा। John Donne was the pioneer of metaphysical, क्योंकि वह मेटाफिजिकल कविता लिखते थे, पारलौकिक कवि थे, आध्यात्मिक कवि थे। John Donne thinks that is certain, कौन सी निश्चित है? मृत्यु, death. John Donne wants to go away because he is not tired on his wife. अपनी प्रेमिका से वह थके नहीं हुए। प्रेमिका कौन थी? उनकी पत्नी थी। प्रेमिका कौन थी? उनकी पत्नी थी। और John Donne is better than, वो किससे बेहतर है? सूरज से बेहतर है, सूरज से बेहतर है। John Donne feels that a is very hopeless. कौन निराशा से भरा होता है? मनुष्य। थोड़ा तेज में बढ़ना पड़ेगा, मनुष्य। That's wants to gladly accept death, कौन मृत्यु से को वर्ण करना चाहता है? जॉन डोन है। स्वीटेस्ट लव डाई, डाई का मतलब होता है डाई होता है, मरना होता है, नया वर्ड भी नहीं है। Who has compose the poem sweetest love? John Donne. और वह कब मरे आप लोग बताइए? व्हेन डिड ही बॉर्न, जन्म कब लिए? बहत्तर में जन्म लिए, बहत्तर में जन्म लिए थे। He had to leave before he could complete his degree, वो उनको कौन जगह छोड़ देना पड़ा?
ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी छोड़ना पड़ा था जाति के चलते। तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी याद रखिएगा। और कौन शताब्दी के कवि हैं? सत्रहवीं के थे, सत्रहवीं के थे। वो हाउ फीबल, फीबल मतलब कमजोर किसमें है? स्वीटेस्ट लव में है। Nor a lost hour recall, देखिए जिसमें, जिस कविता में वर्ड मीनिंग थोड़ा उल्टा पुल्टा दिया हो, पुराना दिया हो, देखिए एच ओ यू आर जानते हैं, ई दे दिया है, पुराना इंग्लिश स्वीटेस्ट लव में है। Star night the sun went hence, star night सूरज चला गया, जब सूरज की बात होगी ना, सूरज की बात तो स्वीटेस्ट लव होगा, याद रखिएगा, तो स्वीटेस्ट लव होगा। कैन नॉट ऐड, देखिए इसमें पुराना इंग्लिश है, ए डबल डी ई दे दिया है, तो स्वीटेस्ट लव, जिसमें पुराना इंग्लिश होगा ना वो स्वीटेस्ट लव होगा। मस्ट डाई, डी वाई ई है, sweetest love. Nor in the hope the world can show, sweetest love. His beloved, प्रेमिका की बात है, जॉन डोन होगा। John Donne thinks that is certain, कौन सी निश्चित है? तो मृत्यु निश्चित है, मृत्यु निश्चित है। मृत्यु सुनिए आप लोग, सुनिए सुनिए सुनिए, क्योंकि हम एकदम आज फास्ट में हैं। सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, कवि वाल्ट विटमैन, और वह पीपुल्स पोएट थे, सैंतीस साल उम्र था। लीव्स ऑफ ग्रास कविता लिखे हैं, नेचुरल कविता है, नेचर की बातें बताया गया है, और मनुष्य मरणशील है लेकिन आत्मा अमर होता है। देखिए यहाँ पर है, उनका एज कितना था? सैंतीस साल था। ये कहाँ से लिया गया कविता? लीव्स ऑफ ग्रास से लिया गया है। लीव्स ऑफ ग्रास से हम, आप और मेरा चाय, लीव्स ऑफ ग्रास से लिया गया है। और in the poem song of myself the poet for himself, किसके लिए क्या करता है? वो गाना गाता है, गाना गाता है स्वयं के लिए, तो सिंग्स करता है, गाना गाता है, गाना गाता है। Hoping to cease not till death is a line from, ये hoping to cease not till death, ये लाइन कहां से लिया गया है? सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ से लिया गया है। The line I now 37 years, सैंतीस साल कवि का उम्र था सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ में। आवर ब्लड इज सेम, हमारा खून एक है, रास्ते अलग अलग हैं। आवर पाथ्स आर डिसिमिलर, रास्ते अलग अलग हैं लेकिन target is same. The white absorb, गोरे शोषण करते थे कालों का, निगरों का, निगरों का। द पोएट हु वाज कारपेंटर, वो बताए थे ग्यारह साल में स्कूल छोड़ दिए और कारपेंटर बन गए थे, कारपेंटर बन गए थे वाल्ट विटमैन। स्नेक ब्लैक है, पेड़ का नाम कार्बोट्रिक है, जगह इटली इतना सिसली है, जगह का नाम है, ब्लैक है, थ्रस्टी है, गर्मी का दिन था, जुलाई महीना था, पैजामा पहने थे और पानी के नाद के पास गए थे, वो डर गए थे, और सांप ही किंग ऑफ एग्जाइल है। सा, सांप कौन लिखा? डीएस लॉरेंस लिखा। किंग ऑफ एग्जाइल कौन है? द स्नेक है। किंग ऑफ एग्जाइल कौन है? स्नेक है। और महीना का नाम जुलाई। Poet hitted the snake with the help of, कौन सी से मारा? क्लमसी से मारा और लॉग से मारा, क्लमसी या लॉग से मारा। आफ्टर हिटिंग द स्नेक, सांप को मारने के बाद द पोएट वाज यह होगा। रिग्रेट का मतलब पश्चाताप करना, तो इसको याद रखना, इसका मतलब पश्चाताप करना होता है। D H Lawrence was born in the village of dash England. किस कौन जगह पर वह जन्म लिए? ईस्टवुड में। ईस्टवुड में जन्म लिए। इस साल आठ में पूछा हुआ था, ईस्टवुड में जन्म लिए। Eastwood. Who wrote a collection of poems? Collection of poems कौन लिखा है? कलेक्शन ऑफ पोएम्स कौन लिखा है? तो डी एच लॉरेंस लिखे हैं, डी एच लॉरेंस लिखे हैं। व्हाइट पीकॉक कौन लिखे हुए हैं? डी एच लॉरेंस लिखे हैं। व्हाइट पीकॉक और पीकॉक पाई लिखे थे, बताए थे आप लोग को, वाल्टर ने लिखे थे। The white peacock was written by D H Lawrence. दो गोस व्हाइट पीकॉक और पानी तेज हो गया, collection of poem. Collection of poem was published in नौ उन्नीस जीरो नाइन, मतलब कि उन्नीस सौ नौ में कलेक्शन ऑफ पोएम लिखा गया। Who wrote songs and lover, इसे पूछेगा एग्जाम में, सॉन्ग्स एंड लवर कौन लिखा है? डी एच लॉरेंस लिखे हुए हैं। कलेक्शन ऑफ पोएम कब आया? उन्नीस सौ नौ में आया। सॉन्ग्स ऑफ एंड लवर कौन लिखे हैं? डी एच लॉरेंस लिखे हैं। केम टू वाटर ट्रप, पानी के नाद के पास कौन गया था? सांप गया था। द पोएट, और कवि ने क्या क्या पहना था? पैजामा। प्यासा कौन था? कवि था। और वो कहाँ मिला? पानी के नाद के पास मिला। और राजा वनवास में कौन राजा वनवास में है? सांप, किंग। कौन पेड़ का बात किया गया? कैरवो ट्री, ये कार्बो ट्री। इतना क्या है? सिसली है। और दिन कौन था? गर्मी का दिन था। स्थान कौन था? सिसली था। और तुलना सांप का किससे करते हैं? सी बर्ड, मैंने कल बताया भी था, समुद्री चिड़िया से करते हैं। और स्नेक का कलर क्या था? ब्लैक था। एक second, ode to autumn, ode to autumn John Keats romantic कवि हैं, लेकिन प्रकृति के बारे में लिखते हैं, लवर ऑफ नेचर। और जॉन कीट्स पतझड़ मौसम के बारे में बतलाते हैं। पतझड़ मौसम गर्मी के बाद शुरू होता है, इसमें पुराना पत्ता गिरता है, नया पत्ता आने लगता है, फल पकने लगता है और फ्रूट फुलनेस हो जाता है। तीन स्टेंजा इसमें बताया, जो सुनिएगा, तीन स्टेंजा इसमें है, एक स्टेंजा में ग्यारह ग्यारह लाइन होता है। और किसने was composed by John Keats, और यह कब लिखा गया? सितंबर 1819 में। सितंबर 1819 में लिखा गया, सितंबर 1819 में लिखा गया। और सीजन का नाम क्या है? पतझड़ है। स्टेंजा कितना है? तीन गो है। और ऑटम क्या है? ओड है, गाना है। और कीट्स वाज क्या थे? कीट्स रोमांटिक कवि थे। एक प्रत्येक स्टेंजा में कितना लाइन होता है? ग्यारह लाइन होता है, बताए थे अभी आपको। और ये मौसम किसके बाद शुरुआत होता है? गर्मी के बाद, समर के बाद। और लवर ऑफ नेचर, प्रकृति के प्रेमी कौन थे? जॉन कीट्स थे। और autumn is a season of mellow and fruitfulness, फल पक जाता है और फ्रूटफुलनेस होता है। Old leaves begin to fall in पतझड़ मौसम में। In dash season new leaves and fruits come, पतझड़ में।
Dry fruits turn ripe and mellow in autumn season, पतझड़ मौसम में। Now the leaves are falling fast. इसमें क्या है, डब्ल्यू एच ऑडेन लिखे हैं। हमारे पड़ोसी दुख होते हैं, मैसेंजर ऑफ डेथ है, हमारी वो डिलाइट खुशी को छीन लेते हैं जब मृत्यु आती है। और देखते हैं कवि का नाम, कवि कैसे थे, एजुकेटिव थे। और कविता क्या है, डब्ल्यू एच ऑडेन है। गुड़कावना क्या होता है, प्रेम्स का मतलब गुड़कावना, रोलिंग हो रहा है, लुढ़क रहा है। Leaves are falling fast, old leaves begin to fall, पुराना पत्ता क्या होता है, गिरने लगता है। डैश इज ट्रेवलर, यात्री कौन है, ओल्ड व्यक्ति यात्री है, ओल्ड। रुकावट के लिए खेत था, थोड़ा बैटरी लगा रहे थे और कल दो क्लास रात को भी हुआ था इसलिए दिखाई नहीं बैटरी दिया। चलिए, persons are travellers old, human life is no better than, मनुष्य का जीवन बेहतर किससे नहीं है, मृत्यु से बेहतर नहीं है। ट्रीज सेट देयर लीव्स, पेड़ की पत्ता किस मौसम में झड़ता है, पतझड़ में, ऑटम में। कलर ऑफ वाटरफॉल, झरना का कलर क्या है, व्हाइट है। और falling off refer to the arrival of death, leaves fall जब गिरने की बात होगी ना तब पौधा पत्ता होगा। डैश हैज बिकम डम, कौन चीज गुंगा है, नाइटेंगल है, मैंने कल दिया था अभी था, नाइटेंगल है, हम जो बता दिए उसको एक बार देख लीजिएगा आप लोग। डब्ल्यू एच ऑडेन को नोबेल पुरस्कार कब मिला? सॉरी, पुलित्जर पुरस्कार कब मिला? अड़तालीस में मिला था। पुलित्जर प्राइज इंग्लैंड की महारानी देती है, अड़तालीस में दी थी उनको। रियल डिलाइट, हमारी खुशी को कौन छीन लेता है? मृत्यु, डेथ, जिसको मैसेंजर ऑफ डेथ बोलते हैं, whispering neighbours, that death is the whispering neighbours, messenger of death, मृत्यु का संदेशवाहक। How the leaves are falling fast is dash poem, pessimist है, यह देखिएगा निराशावादी है, आशावादी नहीं, निराशावादी है। Now the leaves are falling fast is lyrics है, धुन है, धुन है। W H Auden poem was serious game, serious game. और नर्स स्टैंड फॉर, नर्स किसका मतलब है? प्लांट, पौधा का है। Take care of the tree gardener, हमारे पेड़ पौधों को ध्यान कौन देता है? बगीचा, बागवान देता है, माली देता है। Who will not come for help, कौन मृत्यु के समय हमको सहायता नहीं करेगी? Angel. Neighbour pluck from the real delight, पड़ोसी जो होते हैं तोड़ देते हैं हमारी खुशी को, डिलाइट मतलब खुशी होता है। कलर क्या है? व्हाइट है। ग्रैंड मदर आइए, इसमें कुत्ता है, सांप की जो बताते हैं उसी को याद कर लेना। सांप किताबों के बीच घूमता है, कुत्ता के बारे में बताया गया है। कमला दास बेग गिड़गिड़ाती है स्ट्रेंजर के दो दरवाजे पर, और वो झांकती है खिड़की से, विंडो से, और उनकी दादी माँ का घर से याद जुड़ा हुआ था, मर गई है। और ये कविता जो लिया गया है, समर इन कोलकाता से लिया गया है। बचपन उनका कलकत्ता में बीता और दादी माँ के पास भी गुजरा था। और मलयालम की और इंग्लिश की लेखिका कवित्री थी, और इनका जन्म केरला में हुआ, मरी पुणे में मरी थी। कंपोज कौन लिखा? कमला दास। समर इन कोलकाता कौन लिखा? Kamala Das. Which figure of speech has been used in grandmother house? Figure of speech सुन लीजिएगा, जिसमें एक व्यक्ति के बारे में तुलना होना उसको मेटाफर बोलते हैं, जिसमें एक से अधिक व्यक्ति के बारे में तुलना होगा उसको सिमिल बोलते हैं। तो इसमें दादी माँ भी है, कमला दास भी है, सिमिल होगा, याद रखिएगा। एक से अधिक लोग के बारे में तुलना किया गया, सिमिल होगा। Kamala Das is proud of dash has house, grandmother अपनी दादी माँ के घर पर गर्व करती है। When did the poetess live with grandmother during childhood? बचपन में दादी माँ के साथ रहा करती थी वह। ग्रैंडमदर हाउस पब्लिश्ड इन पैंसठ में पब्लिश किया गया। ग्रैंडमदर हाउस पैंसठ में पब्लिश किया गया। इसमें से कहीं पूछ सकता है। ग्रैंडमदर हाउस इज लिरिक्स और ऑटोबायोग्राफी, आत्मकथा भी है, धुन भी है। और ये कविता कहाँ से लिया गया है? समर इन कोलकाता से लिया गया है। और उनका जन्म कब हुआ? चौंतीस में जन्म हुआ, चौंतीस में जन्म हुआ था। और वो कैसी कवित्री है? इंडियन है। KD is taking about who is dead, इसके बारे में बतलाती है, मरने के बारे में, दादी माँ के बारे में। She spend childhood days with her, वो बचपन के समय किसके साथ गुजारी थी? दादी माँ के साथ। जब वो गर्मी की छुट्टी में पढ़ने के, जब स्कूल खत्म होता था कोलकाता का, तो गांव में जाती थी दादी माँ के पास रहने के लिए। सी नोटिस ए डोर, कौन जानवर को देखी? कुत्ता को देखी थी। और घर क्या हो गया? खामोश हो गया था। और यह कैसी कविता? आत्मकथा है। और किसके दरवाजे पे गिर गिराती है? स्ट्रेंजर के, अजनबी के दरवाजे पे। और behind my bedroom door like a brooding is written by Kamala Das. Bedroom घर की बात होगी ना तो याद रखना ग्रैंड मदर हाउस होगा। कौन मर गया था? दादी माँ। और थोड़ा सा सुनिए, बड़ा होगा, सुन लीजिए ना भाई लोग। Autobiography of Kamala Das was published in कब? छिहत्तर में। छिहत्तर में एक उनकी आत्मकथा प्रकाशित थी और एक कविता प्रकाशित थी पैंसठ में। कविता पैंसठ में और उनकी आत्मकथा छिहत्तर में। और कौन घुमा करता था किताबों के बीच? सांप। और अजनबी के दरवाजे पर गिड़गिड़ाती है और उस साइलेंट घर में कौन चीज घूमता था? सांप। और उनका जन्म कहाँ हुआ? केरला में हुआ। और कब मरी? कहाँ मरी? पुणे में मरी। और कौन अपने घर पर गर्व करता है? कमला दास। और उस खिड़की से कौन झांका करता था? Kamala Das. Who is known for sexual adventure? Sexual adventure किताब कौन लिखे है? कमला दास ने। There is complete in the house noise, शोरगुल नहीं है, शांति है। मरने के बाद दादी माँ का साइलेंस है। She was listed for Nobel Prize in 1948। चौरासी में उनको नोबेल पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया, लेकिन उनको हटा दिया गया चौरासी में। Kamala Das has a respectable place in both English and Malayalam होगा, दोनों होगा, दोनों से थी। और किस कारण से मरी थी? रिस्पिरेटरी फेल्योर से मरी थी। कितने बच्चे थे इनको? तीन गो बच्चे थे इनको। और उनका खून क्या हो गया है? कोल्ड जम गया है जब दादी माँ के मरने की खबर सुनती है। और बचपन कहाँ बिताई थी? कोलकाता में। कोलकाता में बिताई थी बचपन, क्योंकि पिताजी के पास रहती थी वो। मैकविटी बिल्ली का नाम है, नेपोलियन से तुलना किया गया है। टॉल एंड थीन है, उसका गुम डोम जो है, हेड है, डोम की तरह है, डोम्ड की तरह है, डोम गुंबद होता है। और, अ, तेज अपराधी है। सुनिएगा, McVittie is a cat of the poet, pet cat, पालतू बिल्ली थी कवि की। मैकविटी इज ए पोएम, कैसी कविता? ह्यूमरियस है, ह्यूमरियस है, याद रखिएगा, मैंने बताया रस लेने वाला। और the poet of McVittie Eliot. McVittie had power of levitation, हवा में उछलने कूदने की शक्ति थी उसके पास। McVittie is the settlement of Scotland Yard, police मुख्यालय है लंदन का। McVittie is compare to Napoleon, Napoleon से तुलना किया गया है। Dash is the master of criminal, अपराधी किसको कहा गया? मैकविटी को। McVittie footprints are not found in any Scotland file में, कोई भी फाइल में, पुलिस मुख्यालय के फाइल में कोई उसका अपराध दर्ज नहीं है। McVittie is the of Scotland Yard, bafflement होगा, बेफलमेंट होगा। McVitie's power of levitation would make a fakir. McVittie को दो चीज तुलना किया गया, फकीर से और नेपोलियन से, याद रखिएगा। इलियट बिलोंग टू, उनको, अ, कौन शताब्दी के कवि थे? बीसवीं शताब्दी के थे। बीसवीं, याद रखिएगा, इसमें बहुत कंफ्यूज क्वेश्चन है। बीसवीं शताब्दी के वह लोकप्रिय कवि थे।
बीसवीं याद रखिएगा। मैकविटी मूव्स लाइक है, मैकविटी घुमा करती है किसके समान? सांप के समान, snake. Eliot was awarded the Nobel Prize for 48 में उनको नोबेल पुरस्कार मिला था, नोबेल पुरस्कार मिला था। Is tall and thin, tall and thin कौन है? मैकविटी है। और वह किसके नियम कानून को तोड़ती है? और मैकविटी नियम कानून को तोड़ती है, तोड़ता है। Macavity poem is taken from कहां से लिया गया है कविता? प्रेडिकल कैट से लिया गया, प्रेडिकल कैट से लिया गया है। Human life is no better than death, मानव जीवन बेहतर नहीं है मृत्यु से। पेड़ की पत्तियां क्या हो रही है? तेजी से गिर रही है। और trees shed their leaves in autumn, सब मिला जुला के है। The death of are the whispering neighbours, कौन है मृत्यु का? मैसेंजर है। वाल्ट विटमैन का जन्म कितना हुआ? सैंतीस में हुआ, सब मिक्सिंग है। और सन किससे बेहतर नहीं है? मैन से। John Donne feels that man is hopeless, मनुष्य निराशावादी है। और दारूवाला को कौन अवार्ड मिला था? साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था, साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था। और कॉमन पोएट्री अवार्ड किसको मिला? केन दारूवाला को मिला। और सोल्जर लाइन इसमें में कितना लाइन है? चौदह लाइन है, सोनेट कविता है। और कौन जहरीला आता है? Black snake. Macavity was written by T S Eliot. और सांप का तुलना कौन चिड़िया से किया गया है? सी बर्ड से किया गया है। और विस्परिंग नेबर कितने होते हैं? दो होता है विस्परिंग नेबर, पूछा हुआ था इस साल। सोल्जर वाज कंपोज्ड इन पंद्रह में कंपोज किया गया कविता। और डस्ट किसका प्रतीक है? सैनिक का है। पुराना पत्ता गिरने लगता है पतझड़ में। फिगर ऑफ स्पीच का प्रयोग किया गया ग्रैंडमदर में सिमली का या सिमिल का। Kamala Das wish to peep through window, window से झांका करती थी, पीप मतलब झांकना होता है। Kamala Das was Malayalam. Grandmother house is published in, grandmother house का पब्लिश किया गया पैंसठ में। और यही ग्रैंडमदर हाउस जो कविता लिया गया है समर इन कोलकाता से लिया गया है। इसे याद रखिएगा, कविता पैंसठ में लिखा गया और उनका जीवनी छिहत्तर में लिखा गया। Who wrote Summer in Kolkata? Kamala Das. My grandmother house published in summer in Kolkata में पब्लिश किया गया, बताए थे अभी आपको। कमला दास बेग स्ट्रेंजर होगा। अब आपको बताना है यहाँ, यह फायर हिम का है। दिस पोएम इज रूलर होगा। और कॉमनवेल्थ पुरस्कार साहित्य अकेडमी अवार्ड किनको मिला? दारूवाला को। The poet sees the red hot embers, अधजला कोयला को देखता है घाट पर। It was the of the poet, वो किसके साथ गए थे घाट पर पहला बार? पिताजी के साथ। और उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड कब मिला? चौरासी मिला था, साहित्य चौरासी में। और चौरासी में ही नॉमिनेटेड हुई थी नोबेल पुरस्कार के लिए कमला दास, छांट दिया गया। केन दारूवाला वाज डैश कास्ट, जोरोस्ट्रियन मतलब पारसी जाति के थे। डिस्टेंस कितना था साइलेंस टावर का? एक हजार। और घटना बीस साल पहले घटी थी और आग जला के सब कुछ राख कर देती है। Epitaph is dash poem, mournful कविता है। और ब्यूटीफुल या मोर्नफुल दोनों में से कोई होगा लिख दीजिएगा। और किसके बारे में बताया गया? लेडी के बारे में। ब्यूटीफुल लेडी कहाँ से थी? वेस्ट कंट्रीज थी। क्रम्बल का मतलब मरना होता है। और ये कविता कौन लिखे हुए हैं?
तो वाल्टर ने लिखा, प्यार से ढेला मारे बोलते थे, इसलिए चाइल्ड पोएट बोलते थे। और किसके लिए प्रसिद्ध है? बच्चों की कविता के लिए, चाइल्ड पोएट के लिए। और peacock and song of myself कौन लिखा? Song of my, song of children, बच्चों की कविता ढेला मारे वाले थे, इसलिए बच्चों की कविता लिखे थे। और D H Lawrence, W D L M थे। W D L M received prize, कौन पुरस्कार मिला? मेरिट अवार्ड मिला, इनको भी ऑर्डर ऑफ मेरिट अवार्ड मिला था। Light of a step and heart was she, ये देखिए सी आ गया ना तो लेडी के बारे में, और लेडी के बारे में किताब में। Poet tells about a who is now dead, किसके बारे में बतलाती है? लेडी के बारे में। और लेडी कहाँ लेटी है? कब्र में लेटी है। और किसकी सुंदरता लास्टिंग नहीं होती है? सुंदरता जो है लास्ट टिकाऊ होने वाला चीज नहीं है, beauty. The poet feels that after his death nobody will remember, कोई भी उसको याद नहीं करेगा। और उनको अवार्ड कब मिला? तिरपन में मिला था, तिरपन में मिला था उनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था तिरपन में। और वाल्टर वाज बॉर्न, कहाँ जन्म लिए वाल्टर? कैलास्टोन में। और बॉर्न इस जरूरत नहीं है, लेकिन देख लो तिहत्तर में। और इपिताफ का मतलब क्या होता है? इंस्क्रिप्शन ऑफ टॉम, टॉम गुंबद होता है, चबूतरा बना दिया जाता है। और beauty of the lady, lady की ब्यूटी क्या है? वैनिश से खत्म हो चुकी है, उसकी सुंदरता खत्म हो गई है। और लेडी लेटी हुई है कब्र में। और इसको एक बार देख लेंगे आप लोग और कहिएगा तो अभी हम प्रोज भी लेके चलेंगे, प्लीज बोलिए आप लोग, प्रोज भी लेके चले, प्रोज भी लेके चले, प्रोज भी लेके चले। चलिए प्रोज भी आ जाइए, प्रोज वाले लोग आइए, चलिए प्रोज में आइए। चलिए चलिए एक बार सुन लो बाबू, सुनने में क्या पाँच दस मिनट काम और है। चलिए अर्थ, अर्थ में क्या है? जॉन डोन है, सॉरी ये कंफ्यूज होता है ना। अर्थ जो कविता है, सॉरी कहानी है अर्थ, इसमें जॉनसन है पिताजी और बेंजी उनके पिता बेटा है और मुर्गी का व्यापार करता है। और क्या क्या है हम बताएंगे आगे। चलिए देखिए इसमें द अर्थ इज ए कैसी स्टोरी है? स्टोरी है, कहानी है। और Benji told his parents, Benji अपने माता पिता को कहाँ खिलाता था? किचन में खिलाता था। बेंजी लेफ्ट हिज, उसको कहाँ छोड़ दिया? किसको छोड़ दिया? फुटपाथ पर माता पिता को। कौन कार से? फोर्ड कार से, बताए थे। और बेंजी ने नया घर में प्रवेश कब किया? चालीस साल में, चालीस साल में। और स्कूल कब छोड़ दिए? चौदह साल में। सुनिएगा बाबू, हम एकदम धीरे से बोल रहे हैं। बेंजी स्कूल छोड़ दिया चौदह साल में, पढ़ाई में मन नहीं लगता था। और उसको सलाह कौन दिया था? डॉक्टर दिया था।
Who was the real owner of land, उस जमीन का वास्तविक मालिक कौन था? सैंडर था। जमीन चार एकड़ था, पिताजी जोतते थे उसको। पिताजी केवल किसान नहीं थे बल्कि प्रीचर भी थे, संदेश भी देने वाले थे। Benji was son of, Benji किनका बेटा था? जॉनसन का बेटा था। Johnson was poor farmer and preacher, उपदेशक भी थे, उपदेशक भी थे उनके पिताजी। Benji parents gave him a passbook when he was कितना साल, कितना साल होने के बाद बेंजी के पिताजी पासबुक देना चाहते थे? इक्कीस साल, इक्कीस साल याद रखिएगा, इक्कीस साल। Who suggest that Benji should be allowed to keep hens, कौन सलाह दिया कि भाई इसको अब मुर्गी का व्यापार शुरू करवा दो? डॉक्टर सलाह दिया, डॉक्टर सलाह दिया। बेंजी ने उस जमीन को किससे खरीदा? सैंडर से खरीदा, क्योंकि उस जमीन को पिताजी जो थे। Benji wanted to marry, Benji ने चाहता था शादी करना फ्लोरेंस से, जिसका आंख भूरा था, इसलिए उसके माता पिता उसको नापसंद करते। जॉनसन हैड कितना लैंड, कितना जमीन था? चार एकड़ था उनके पास। Benji should allow to keep, उनको आज्ञा दिया गया मुर्गी को पालने के लिए, मुर्गी को पालने के लिए, और दस बारह मुर्गी पहला बनाए थे। Parents did not like Florence due to his eyes, उसके भूरी आंखों के चलते उसको पसंद नहीं करते थे उसकी पत्नी को। और मुर्गी कौन पाला? बेंजी पाला। डल मंद बुद्धि कौन था? बेंजी था। हु सोल्ड, किसने बेचा? बेंजी ने। और कितना पैसा उसके पास पासबुक में? दो सौ तीस डॉलर, पाउंड था, दो सौ तीस पाउंड था, याद रखिएगा उसके पासबुक में दो सौ तीस पाउंड था। इक्कीस साल पूर्ण के बाद उसको मिलता था। बेंजी ने कितना पाला? टेन और डजन एक, हेंस, टेन और डजन याद रखिएगा, दस से बारह को। The doctor advise the parents to give to Benji कौन चीज? सम वर्क, कुछ काम करने के लिए डॉक्टर ने उसको सलाह दिया था। जॉनसन सन वाज इनसेन था, उसका बेटा जो था बेंजी इनसेन था, इंसान नहीं समझेगा। आर्टिस्ट आइए, सीगा नोया लिखे हुए हैं, और जापानी राइटर सीगा नोया, और सीबी इसमें बच्चा है, बारह साल का है, गॉड्स कद्दू की तरह समझने लगे कोहड़ा को जमा करने का उसको शक्ति है, मतलब टैलेंट है, पेंटिंग करता है उस पर। और पहला बार पांच इंच का वो था। अब सुनिएगा, टीचर उसको डांटता है, इंसल्ट करता है और उसको कद्दू लेकर, कोहड़ा लेकर अपने वर्कर मजदूर को दे देता है। चलिएगा, आर्टिस्ट इज कैसी शॉर्ट स्टोरी है, और किसने लिखा इसको? सीगा नोया ने लिखा। और कहाँ के थे? जापान के थे। कितना साल का सीबी था? बारह साल का था। और वह बारह साल का कहाँ का बच्चा था? जापानी बच्चा था वह। और hobby of CB was collection the gourds, यहाँ gourd G O U R D S होगा, गोड्स होगा, उसको इकट्ठा करने का गोड्स था, कोहड़ा समझ सकते हैं आप। Sebi bought a inch gourd from an old lady. Lady से कितना इंच का लिया था? पाँच इंच का लिया था, पाँच इंच का लिया था वो लेडी से। Sibi was caught red handed by, उसको रंगे हाथ पकड़ लिया गया किसके द्वारा? टीचर के द्वारा, स्कूल टीचर के द्वारा। Who shouted and tried to beat black and blue, कौन चिल्लाया? टीचर चिल्लाया उस पर जब वो पढ़ाई के बदले वो पेंटिंग कर रहा था। सेबी रेड सेट्स कौन स्कूल में पढ़ता था? प्राइमरी स्कूल में। प्राइमरी में, मिडिल नहीं समझिएगा, प्राइमरी याद रखिएगा। हिज फादर वाज, उसके पिताजी क्या थे? कारपेंटर थे, बढ़ई थे। उसके पिताजी कारपेंटर थे, बढ़ई थे। और वह कितने में खड़ उसको बेसी किया उसके मजदूर ने पचास एन में। Sibi purchase small gourd from, वो किससे खरीदा था? ये ओल्ड वोमेन से खरीदा था। पहला बार जो था ना वो ओल्ड वोमेन से खरीदा था। The teacher gave the Sibi gourd to worker, उसको छीन कर टीचर ने ये अपने मजदूर को, काम करने वाला, पेंटिंग करने वाला मजदूर को दे दिया जो मकान को रंग रहा था। Civilization is the state of development of a people. Civilization जो है विकास किसका प्रतीक है? विकास तो पीपुल का। Indian glory is that immovable होगा। हमारी जो गौरव है उसको कोई भी तोड़ नहीं सकता है, अचल है, अटल है, तो याद रखिएगा इमूवेबल होगा। Dash was the role model of doctor Zakir Hussain. Zakir Hussain हमारे, सुनिएगा, एंड भारत में होम का है, एक्सट्रैक्ट है। 1967 में भारत के राष्ट्रपति बने, तीसरे राष्ट्रपति बने और दूसरे उपराष्ट्रपति थे और बिहार के गवर्नर भी थे। और भाषण जब दे रहे थे उसी समय यह कवि, यह भाषण का टुकड़ा ही यह कहानी है। और वो किसके आइडियल मानते थे? तो याद रखिएगा जिनके नाम से हम लोग टीचर्स डे मनाते हैं, राधा कृष्णन को आइडियल मानते थे, डॉक्टर राधा कृष्णन को मानते थे, रोल मॉडल उनके वही थे। Doctor Zakir Hussain delivered is 1967 after taking the oath of the president. राष्ट्रपति पद के शपथ ग्रहण करने के समय उन्होंने इस भाषण को दिया था और यही भाषण का नाम है भारत my home. नानू, सब मिक्सिंग है देखिएगा इसमें। नानू काका wrote a cheque for, Nanu Kaka है आपके किससे है? किससे बताइए? पिंच ऑफ स्नफ से है। और एक हजार रुपए का चेक उस पर रख दिए थे वो, एक हजार थाउजेंड होगा। The speaker put on his white Jodhpur coat and the red turban, लाल पगड़ी, लाल पगड़ी था उनके पास। मनोहर मालवंकर वाज द, कौन सी थे? अंडर सेक्रेटरी थे मिनिस्ट्री में, मतलब लेखक जो थे पिंच ऑफ स्नफ के वो अंडर सेक्रेटरी थे, अंडर सेक्रेटरी थे मंत्रालय में। Dash was a great orator, किनको एक महान वक्ता कहा गया है? मार्टिन लूथर को कहा गया है। Martin Luther King Junior loves the white American, गोरों को प्यार करते थे, इतना नहीं कि उनको नफरत करते थे, लेकिन नीग्रो के लिए वो आंदोलन भी चलाए थे, जो असहयोग आंदोलन था और जिसमें एक भी खून खराबा नहीं हुआ था। 1964 में उनको नोबेल पुरस्कार मिला, शांति के लिए मिला था, और उनको नाम भी था किंग जूनियर, महात्मा गांधी के अनुयायी भी थे।
Bertrand Russell was a philosopher and historian, इसे इंपॉर्टेंट है, साइंटिस्ट, मैथमेटिशियन। तो आपको बताना है वह एक केवल फिलोसफर नहीं थे और इन्होंने कौन मैथमेटिशियन भी थे। Idea that have help mankind is written by, ideas that have Bertrand Russell ने लिखा है इसको। Bertrand Russell was awarded Nobel Prize 1950 में बेंट्रांड रसेल को, रसेल को नोबेल पुरस्कार मिला तो 1950 में। Shiga Naoya is a dash short story writer, कहाँ के? जापानी। सीगा नोया जापान के राइटर थे। CB bought a 5 inch goat from old lady, 5 inch का उन्होंने खरीदा था। Generally a pregnant woman is sent to her parents home for child, बच्चे के जन्म के समय वो जो गर्भवती औरत होती है माता पिता के घर चली जाती है। Pregnant woman and her children are given new dress on the day of the birth. छठे दिन, छठियार के दिन उसको नया नया कपड़ा पहनाया जाता है छठियार के दिन। The second chief source of a newspaper revenue, अखबार के पैसा कमाने का साधन दो है, एगो एड पर है जो प्रथम रेवेन्यू होता है और सेकेंड उसके मालिक का पैसा होता है, ऑनर वेल्थ, ऑनर प्रॉपर्टी, तो वेल्थ ऑफ ऑनर होगा, O W N E R होगा, यहाँ O W N E R होगा। Benji was the son of, किसका बेटा था? जॉनसन का था। Dash was the real owner of the land, land का वास्तविक मालिक कौन था? सैंडर था। सब मिक्सिंग किए हैं, सैंडर था। Johnson was in the position of land, कितना एकड़ जमीन था? 4 एकड़ जमीन था उनके पास। Indian through a traveller's eyes is and dash spring, तो ऐसे है, निबंध है India through a traveller's eyes. Indian peasants are poorer than, Bharat के किसान किससे गरीब हैं? चाइना से। भारत के किसान किससे गरीब हैं? चाइना से, चाइना से याद रखिएगा। Dash visited India to see and listen to two group of people, कौन भारत में आई थी? दो तरह के लोगों को देखने के, एक गांव में रहते थे और एक जो शहर में रहते थे, इंटेलेक्चुअल्स थे। तो यह कौन आई थी? पियल्सस बक, पॉल्सस बक या पियल्सस बक कर सकते हैं। Is the daughter of Chubukov, Chubukov marriage proposal आ गया। चुबकोव की बेटी का नाम क्या था? नटालिया था। उसके पति का नाम लोमोव था। लोमोव के कुत्ता का नाम गेस, नटालिया के कुत्ते का नाम लिप था और जमीन का नाम था ऑक्स मिडो। और जमीन कितने दिन के लिए था? 40 साल के लिए। एक बार और, बाप का नाम चुबकोव, बेटी का नाम लोम, अ, नटालिया और नटालिया के पति का नाम लोमोव। लोमोव का उम्र 35 साल और लोमोव के कुत्ते का नाम गेस, नटालिया का उम्र 25 साल और उसके कुत्ते का नाम लिप था। जमीन ऑक्स मेडो था, 40 साल से जोत, जोतते आ रहे थे। यही तो पूरा इसमें है। Dash is the daughter of Chubukov, Natalia. Natalia dog is name is Lip. Lip, Natalia के कुत्ते का नाम लिप था, पूछा भी था एग्जाम में। लोमोव इज, लोमोव कितना साल का है? 35 साल का है। John Donne feels that is very hopeless. John Donne महसूस करते हैं कौन चीज निराशा से भरा हुआ है और वह हमारा मनुष्य है।
India through a traveller's eyes, देखिए कहीं कहीं घुमा दिए हैं। India through a traveller's eyes, Paul S Buck is dash writer, कहाँ की थी? अमेरिकन राइटर थी। पिताजी चाइना में गए थे क्रिश्चियन धर्म का प्रचार के लिए और एक भारतीय डॉक्टर दंपति ने भारत के बारे में उसको बतलाया था। India through is dash essay निबंध है, हैज प्रेज्ड इंडियन पीपुल, उनके पिताजी ने उसको भारत के, वो कौन भारत के लोगों के बारे में प्रशंसा करता है? तो Paul S Buck. Indian peasants are poorer than Chinese, who advise the Indians not to blame the British, किसने, इंपॉर्टेंट है, किसने सलाह दिया था कि हर काम के लिए अंग्रेजों को मत कोसो? तो पॉल एस बक ने। तो याद रखिएगा यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। द लैंड, ये सब इंपॉर्टेंट है। The land between Bombay and Madras famous, याद कहाँ का जमीन? बम्बई एंड मद्रास, याद रखिएगा। कहाँ का जमीन? Bombay and Madras. Our food was serve, हमारा उस समय खाना गांव में परोसा जाता था बनाना ट्री पर, केला के पत्ता पर, केला के पत्ता पर, याद रखिएगा। हमारे इंडिया में लाइफ स्पेन कितना दिन का? सत्ताईस साल, सत्ताईस साल, सत्ताईस साल, याद रखिएगा। The president of the General Assembly of the UNA is a women of, उस समय यूएनए की प्रेसिडेंट कौन थी? इंडियन थी, इंडियन थी। From babyhood the Indian are taught the right hand is for clean hand, बचपन में ही बच्चों को सिखा दिया जाता है हाथ को साफ करने के लिए। बॉयज, यंग नहीं होगा, बॉयज होगा। हर फादर वाज अमेरिकन, उनके पिताजी अमेरिकन थे, अमेरिका के रहने वाले थे। Her father was a Christian missionary, Christian धर्म के प्रचार के लिए चाइना में रुके हुए थे। Paul S Buck came to India to see two group of people, दो तरह के लोगों को देखने गई थी, ताजमहल को रेड फोर्ट नहीं देखने गई थी। Paul S Buck wrote the book about Come My Beloved, उन्होंने भारत के बारे में कौन किताब लिखा है, इंपॉर्टेंट है, कम माई बिलव्ड लिखा है, कम माई बिलव्ड लिखा है। एक वीडियो में हम प्रोज और पोएम को निकाल रहे हैं ऑब्जेक्टिव। कम माई बिलव्ड, देखिए हम वो, वो नहीं है कि मौसम की तरह तुम बदल जाओगे, हम वो नहीं है, हम हमेशा रहेंगे, एग्जाम के बाद भी रहेंगे और हमेशा रहेंगे। India through a traveller's eyes is taken from, ये कहां से लिया गया है India through a traveller's eyes? तो कम माई बिलव्ड से लिया गया है। कम माई, देखिएगा पूछेगा India through a traveller's eyes कहां से लिया गया है? कम माई बिलव्ड से लिया गया है। इंडियंस आर नेचर बाय, भारत के लोग स्वभाव से क्या होते हैं? बुद्धिमान होते हैं, तेज होते हैं, याद रखिएगा इंटेलिजेंट होता है। Ever present in Indian life, हर जगह भारत के लोगों में कौन चीज मिलता है? धर्म मिलता है, रिलीजन मिलता है। हु प्रेज इंडियन पीपुल, किसने भारत के लोगों के बारे में प्रशंसा किया था? पॉल एस बक ने। India through a traveller's eyes is essay निबंध है। The young intellectuals disappointed with the English, जो यहाँ के बुद्धिजीवी थे वे लोग दिग्भ्रमित हो गए थे अंग्रेजों के चलते, अंग्रेजों के चलते कि भाई नौकरी नहीं मिल रहा है। Gandhi ji hold was upon, Gandhi ji ठहराए गए थे किसके कारण? वो उनको नाम कौन दिया? किसानों ने दिया। भारत 1917 में जब भारत आए थे, भारत में champaran आए थे, उनको नाम दिया गया कौन चीज? बापू।
गांधी नाम दिया गया था उनको, पॉ-, गांधी तो नाम उनका ही था, बापू दिया गया। Paul S Buck won the Nobel Prize, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, उनको Paul's P E A R L होगा, टाइप में थोड़ा मिस किए हैं। वो नाइनटीन थर्टी एट, 1938 में नोबेल पुरस्कार मिला था। Paul's S Buck was read in America, वो कहाँ की थी? अमेरिकन थी। Paul's S Buck taught in, कहाँ पढ़ाई की थी? चाइना में थी, अमेरिकन, पढ़ी चाइना में थी, ऑब्जेक्टिव है क्योंकि उनके पिताजी, उनके पिताजी चाइना में रहते थे, तो अमेरिकन थी लेकिन चाइना में पढ़ाई की थी। सी ओन पुलित्जर प्राइज, देखिए 38 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला, 32 में पुलित्जर प्राइज मिला, दोनों में इंपॉर्टेंट है। 38 में नोबेल, 32 में पुलित्जर। और ideas that have help mankind देख लीजिएगा, we are able to get verify of environment due to our intelligence, इसको सब हमने चेक कर दिया है, अभी हम जस्ट एक मिनट भेज भी देंगे, इसको देख लीजिएगा आप लोग। बेंट्रन जो इसमें इंपॉर्टेंट है बता देते हैं, ideas that have help mankind has been written by Bertrand Russell. और the taming of domestic animals made life, और जो जानवर को पालना क्या होता है, प्लीजेंटर है। बेर्ट्रांड रसेल डाइड इन, इसको देख लीजिएगा। और कौन कारण से उनको नोबेल पुरस्कार मिला था? लिटरेचर के लिए मिला था। The must more knowledge, which ideas have help mankind is more knowledge, और इसको देख लेना। Birds do die of hunger in large number during summer, गर्मी में मरते हैं, और इसको देख लेना। ड्यूरिंग समर बर्ड्स, सब दे दिए, देख लीजिएगा इसको, सब है जो इंपॉर्टेंट है पहले उसको बता दीजिए। आई हैव ए ड्रीम जो ज्यादा पूछता है, I have a dream is कौन सी भाषण है, भाषण है। और मार्टिन लूथर कौन थे? निग्रो थे, काली जाति के थे। और ये भाषण को कहाँ दिए थे? वाशिंगटन डीसी के मैदान में दिए थे। और वहां पर अब्राहम लिंकन का प्रतिमा रखा हुआ है, अमेरिका के 16वें राष्ट्रपति थे, निग्रो जाति के थे। 64 में नोबेल पुरस्कार इनको मिला शांति के लिए। निग्रो जाति में काली जाति होता है, अंग्रेज गोरे शोषण करते थे निग्रो को, और पहला वो गांधी जी के अनुयायी थे, उनको किंग जूनियर के नाम से जाना जाता है। ही डिलीवर्ड इस स्पीच, भाषण कब दिए थे? 1963 में। बच्चे सुनिएगा, 1963 में भाषण दिए थे, 1963 में भाषण दिए थे। मार्टिन लूथर बिलोंग्स टू कहाँ के थे? यूएस अमेरिका के थे। और उनको कौन चीज मिला? नोबेल प्राइज मिला। कब मिला? 64 में मिला। और किसके लिए मिला? शांति के लिए मिला। किसके अनुयायी थे? गांधी जी के अनुयायी थे। और रेगिस्तान वाला स्टेट कौन है? मिसिसिपी है अमेरिका का। Negroes are the former of American, गुलाम थे निग्रो जो थे पहले अमेरिका के में गुलाम थे। मार्टिन लूथर किंग वह बॉर्न इन 29 में जन्म लिए, 29 में जन्म लिए थे। और वो कौन चीज में विश्वास करते थे? अहिंसा में। और लिंकन वाज द 16, मतलब सोलहवें राष्ट्रपति थे हमारे अमेरिका के। Martin Luther delivered a speech कब भाषण दिए? 63 में दिए, भाषण 63 में दिए, वाशिंगटन डीसी में दिए। लिंकन 16वें राष्ट्रपति थे और 1916 में उनको रा-, कौन सी मिला? नोबेल पुरस्कार मिला। इन द फील्ड ऑफ, किसके फील्ड में भाषण दिए? वाशिंगटन डीसी के। How free is the press, प्रोज कैसा है? एसे है। How free is the press, essay निबंध है। निबंध कौन सी पर है? प्रेस पर है। Prose is written by D L Sayers. Press is free everywhere, press सभी जगह स्वतंत्र होता है। There is no bond on press in the time of युद्ध के समय प्रेस पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। The second chief source of newspaper revenue is wealth of honour. पहला होता है प्रचार से पेपर चलता है और दूसरा मालिक के पैसा से। The press is under ordinary condition, कहाँ के? ब्रिटिश, याद रखिएगा, British press ordinary condition. The is not the master but the servant of the people. Dash is not the master, state, state is not the master but servant of the people. The central doctrine of democracy is that state servant होता है। ही वाज द परसेंट, ये गलती क्वेश्चन है। मीडिया कितने होते हैं? दो होते हैं। प्रिंट मीडिया का मतलब न्यूज़पेपर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का मतलब टीवी चैनल होता है। Press is better than state, press बेहतर है स्टेट राज से। Press is part and parcel for society, press समाज का एक अभिन्न अंग है। The author has given the form of mispresentation, they are six. हाँ, उन्होंने प्रेस के बारे में कितना चीज बताया है? छह को चीज बताया है, याद रखिएगा, छह चीज बताया है इन्होंने। D L Sayers was born in 1883, died कब मरे? 57 में। एजुकेटेड कहाँ पढ़ाई किए थे डीएल सेयर्स? ऑक्सफोर्ड में। डीएल सेयर्स कहाँ पढ़े थे? ऑक्सफोर्ड में। जो इंपॉर्टेंट है उसको हम धीरे बता रहे हैं। डीएल सेयर्स कहाँ पढ़े थे? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़े थे। Freedom of press is necessary, आवश्यक, ये जो प्रजातंत्र में, लोकतंत्र में प्रेस जो है आवश्यक है हम सबके लिए। Freedom of press is restricted during, किस समय प्रतिबंध लग जाता है? वार के समय, युद्ध के समय। भारत इज माई होम, कैसी प्रोज है? एक्सट्रैक्ट, भाषण का टुकड़ा है। भाषण कब दिए? 67 में दिए थे। और जन्म कब लिए? ना 1897 में, जन्म की जरूरत नहीं है, 97 में लिए थे। पाकिस्तान में लिए थे, लाहौर में लिए थे। और बच्चे, यह थोड़ा सा बिजली अप डाउन कर भी रहा है, तो शायद हम इतना बस रहने दो, और बस इतना ही कहेंगे आप सबसे कि प्लीज़ देख लीजिएगा, और थोड़ा सा हम भेज भी देते हैं, अगर देखने का मन होगा तो आप प्लीज़ देख लेना। और बस क्योंकि मौसम अभी ख़राब है, आप लोग प्लीज़ पढ़ लें। और थोड़ा सा हम, हम फिर बोलते हैं, थोड़ा सुन लीजिएगा आप लोग, इसको हम जस्ट अभी टेलीग्राम में भेज देते हैं, व्हाट्सएप पे व्हाट्सएप में भेज देंगे, पहले ही भेज चुके हैं, पहले ही भेज चुके हैं, लेकिन एक बार कल भी रात को भेज दिए थे, एक बार और देख लीजिएगा आप लोग, एक बार देख लीजिएगा। और बस इतना ही कहेंगे, हम साढ़े आठ नौ बजे तक थोड़ा सा टेलीग्राम एक बार देख लीजिएगा आप लोग, नौ बजे तक, नौ बजे तक हम फिर बोल रहे हैं, एग्जाम जब भी जब आपका हो, नौ बजे तक एक बार टेलीग्राम को जांच कर लेना सर। ईटीसी बिहार इंग्लिश है, एक बार नौ बजे तक टेलीग्राम जांच कर लेना, कहीं कुछ फायदा हो जाए। चलिए इसी के साथ शुभ दिन, ऊपर वाला आप सबको सफल करे दुनिया में। ये तो एग्जाम झांकी है, अभी पूरा जीवन बाकी है। चलिए इसी के साथ।